मेरे प्यारे दोस्तों, IUD's जो होती हैं वो तीन टाइप की होती हैं। एक होती है हार्मोन रिलीजिंग, एक होती है कॉपर रिलीजिंग, एक है नॉन मेडिकेटेड। ठीक है, अब हम पक्का ही इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसका क्या एग्जाम्पल था, किसका क्या एग्जाम्पल था। ठीक है, अब मैं यहाँ पे कोई ट्रिक नहीं बता रहा, आपको लॉजिक से याद करवाऊंगा। देखिए देखिए लॉजिक से याद करवाऊंगा। देखो सबसे पहले कॉपर वाला ले लेते हैं। देखो ये तो है कॉपर टी, नाम से ही हो गया, कॉपर आ रहा है। इसमें भी कॉपर सेवन यानी कॉपर आ रहा है, ये भी नाम से ही हो गया। अब जो यहाँ पे मल्टी लिखा हुआ है, जो यहाँ पे मल्टी लिखा हुआ है उसका मेटल कर दीजिए, मल्टी का कर दिया मेटल, और मेटल क्या होती है, कॉपर एक मेटल होती है, तो कॉपर वाले अपने को याद हो गए। अब इसमें आ जाते हैं। देखो ये जो प्रोजेस्टेजर्ट, ये वर्ड कहाँ से आया है, ये वर्ड कहाँ से आया है, ये प्रोजेस्ट्रोन से आया है। तो प्रोजेस्ट्रोन क्या होता है, एक हार्मोन होता है, तो ये यहाँ से याद हो गया। अब एल एन जी ट्वेंटी, देखो एल एन जी की जब आप फुल फॉर्म चेक करोगे तो ये इसकी फुल फॉर्म होती है लीवोनोरगेस्ट, मेरी अंग्रेजी थोड़ी खराब है संभाल लेना, लीवोनोरगेस्ट्रल इसकी फुल फॉर्म होती है। तो ये वर्ड और ये वर्ड थोड़े सिमिलर से लग रहे हैं ना, प्रोजेस्टेजर्ट, लीवोनोरगेस्ट्रल, है ना, सिमिलर से लग रहे हैं, तो सिमिलर है तो इनको साथ में रखना है, यानी है ना ऑटोमेटिकली ये भी हार्मोन वाला हो जाएगा, है ना। अब ये वाले याद हो गए, ये वाले याद हो गए, बच गया सिर्फ एक लिप्स लूप बच गया, तो ये ऑटोमेटिकली अपना नॉन मेडिकेटेड में चला जाएगा। Thank you, धन्यवाद। चाहो तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो।